Hey guys, good morning and welcome to Reasoning Expert. I am Rahul. So guys, आज का जो रीजनिंग का हमारा टॉपिक रहेगा वो क्या रहेगा, ओनली अ फ्यू का, ठीक है। पार्ट थ्री है ये, पार्ट वन और टू मैंने अपलोड कर दिया है। पार्ट वन जो है हमारा वो बेसिक रहेगा, ऑल सम नो और सम नॉट का, और नंबर टू जो है हमारा जो पार्ट टू है उसमें मैंने ईदर और कॉन्सेप्ट टोटली क्लियर करवा दिया है, ठीक है। तो आप वहाँ से पढ़ सकते हो। तो आज का हमारा ये रहेगा। अब गाइस देखो, एग्जाम में रहते हैं ना ओनली अ फ्यू करके कुछ क्वेश्चंस आते हैं हमें, only a few A R B. तो देखो ओनली अ फ्यू लिखा होगा या फिर only few A R B. देखो मैं आपको यहाँ पे एग्जांपल देता हूँ। बोथ क्या रहते हैं दोनों, बोथ वर्ड्स आर सेम, ठीक है, both are same word. Okay guys, अब देखो एग्जांपल देता हूँ मैं, जैसे लिखा होता है एग्जाम में आपको कैसे करके आता है ये, only a few, only a few A R B, ठीक है। या फिर, या फिर एक और एग्जांपल देते हैं, only few A R B, A R B, ठीक है गाइस। ये देखो ये दो स्टेटमेंट्स मैंने लिख दी हैं, उन दोनों का मतलब सेम है, ठीक है। चाहे आपको ओनली अ फ्यू दिया होगा या फिर ओनली फ्यू दिया होगा, बोथ आर सेम, ठीक है। तो देखो ये जो रहता है ना ओनली, ओनली अ फ्यू, इसमें टू पार्ट्स कंसिस्ट, कंसिस्ट करते हैं, ठीक है, consist, consist of two parts. दो पार्ट आते हैं ना इसके अंदर ओनली फ्यू में। तो पहला क्या आता है आपका, एक तो सम का पार्ट रहता है, नंबर टू क्या रहता है, एक सम नॉट का पार्ट भी एग्जिस्ट करता है, ठीक है। तो देखो अगर स्टेटमेंट आपको ऐसा दिया है, सपोज करो आपको एक स्टेटमेंट दिया है, लिखा है only, only a few A R B, ठीक है गाइस। तो आप, आप इसकी वेन डायग्राम कैसे बनाएंगे, देखो यहाँ लिख देता हूँ मैं वेन डायग्राम। तो हम इसकी वेन डायग्राम कैसे बनाएंगे, देखो ओ-, दो पार्ट एग्जिस्ट करते हैं ना इन दोनों में, only a few A R B में टू पार्ट्स एग्जिस्ट करते हैं, सम और सम नॉट का। तो देखो एक हमने सम पार्ट बना लिया, ठीक है, दूसरा क्या बना लिया हमने, सम नॉट का पार्ट भी बना लेते हैं, ठीक है। सम की डायग्राम वैसे रहती है ना और सम नॉट की ऐसे रहती है, ठीक है। ये दो डायग्राम हमने बना लिए। अब गाइस देखो एग्जाम में ऐसा करके अगर आपको आएगा तो आप दो दो डायग्राम थोड़ा ना बनाओगे, आपको तो कोई एक डायग्राम बनानी है, मतलब उसमें दोनों चीज़ें आपकी कवर होनी चाहिए, ठीक है। तो इन दोनों डायग्राम को हम कंबाइन करके एक अपना मेन डायग्राम बनाएंगे, ठीक है।
तो वो मेन डायग्राम पता कैसे बनेगा, देखो ये ए है, ठीक है, और ये बी है, ठीक है। गाइस ये सम का पार्ट बन गया ना हमारा, देखो ये जो सम का पार्ट है यहाँ बन गया। अब सम नॉट वाला पार्ट बनाने के लिए ये डार्क वाला जो है पार्ट हमने यहाँ लगा दिया ना ऐसे, और इसको क्रॉस कर दिया, ठीक है। तो ये क्या बन गया हमारा, ये हमारा सम नॉट का बन गया, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, ये हमारा मेन डायग्राम है, ठीक है। और गाइस इससे रिलेटेड जो नोट्स और क्वेश्चंस है ना वो मैं अपलोड कर दूंगा वहाँ पे टेलीग्राम पे, तो आप वहाँ पे जाके चेक कर सकते हैं, ठीक है। अ, अब क्या करना है हमें, ये तुम्हारा हो गया, देखो मेन डायग्राम हमारा बन गया ना, ऐसे मेन डायग्राम बनेगा। अब जो आगे हमें पढ़ना है वो क्या पढ़ना है, अब देखो इसका जो ये रहता है, हमने ये पढ़ा, ये हमारा मेन डायग्राम आ गया है, ठीक है, ऐसे करके, ठीक है। हमारा ये मेन डायग्राम बन चुका है। तो अब इस मेन डायग्राम के जो हमारे इससे जो इससे रिलेटेड हमारे ट्रू कंक्लूजन, इस डायग्राम को देख के हमारे ट्रू कंक्लूजन जो हैं वो कौन-कौन से रहेंगे, मैं पहले ट्रू लिख रहा हूँ, ठीक है, यहाँ पे। तो नंबर वन क्या रहेगा, देखो सम ए आर बी, कोई हमें कंक्लूजन में ऐसा पूछ लेता है कि सम ए आर बी इस डायग्राम को देखे तो वो हमेशा करेक्ट रहेगा। क्यों रहेगा, क्योंकि ये देखो ए और बी का सम वाला पार्ट आपस में जुड़ा हुआ है, ठीक है। Number two some B R A, तो ये भी हमारा ट्रू रहेगा, जब ए का पार्ट जुड़ा है तो बी का भी तो जुड़ा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। Number three some A are not B, मैंने कहा था ना इसमें दो पार्ट्स एग्जिस्ट करते हैं, एक सम का करता है और एक सम नॉट का करता है। तो सम नॉट वाला जो कर रहा है वो ए से बी को कर रहा है, ठीक है, some A are not B, तो ये भी हमारा क्या कर रहा है, कर, करेक्ट है। और देखो ये कौन सी डायरेक्शन है, फॉरवर्ड डायरेक्शन, फॉरवर्ड डायरेक्शन में हमारा ये जा रहा है, मतलब ए टू बी जा रहा है ना, देखो ए टू बी। अब आपको सपोज करो एक फोर्थ कंक्लूजन में लिख लेते हो यहाँ पे, some B are not A, some B are not A, तो उसकी डायग्राम देखो ये तो होगा तो ये गलत, लेकिन इसकी एक्चुअल डायग्राम कैसे बननी चाहिए थी, some B are not A, ऐसी डायग्राम होनी चाहिए थी ना इसकी। तो यहाँ पे दिख रही है आपकी, नहीं दिख रही है हमें ऐसा कोई डायग्राम, बी से तो कोई डार्क पॉइंट दिख ही नहीं रहा है, तो ये क्या हमारा कंक्लूजन गलत हो जाएगा, मतलब ये रिवर्स ऑर्डर पे जा रहा है ना, देखो रिवर्स डायरेक्शन, ठीक है, रिवर्स डायरेक्शन पे जा रहा है बी टू ए, इसलिए ये गलत हुआ। तो हमेशा याद रखना कहीं भी जो ओनली अ फ्यू का डायग्राम रहता है ना, तो इसमें ये तीन कंक्लूजन तो हमेशा ही एग्जिस्ट करते हैं, number one two and three, some A R B, some B R C, some A are not C, okay. तो ये चीज़ें होती हैं ना कुछ माइंड में रखनी चाहिए, ठीक है। लिख देता हूँ यहाँ मैं इम्पोर्टेंट।
ठीक है, ये हमारा हो गया। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम एक क्वेश्चन लेंगे इससे रिलेटेड, एक क्या दो ले लेंगे, ठीक है। सॉल्व करेंगे तभी पता चलेगा ना कि हमें समझ आया या नहीं आया है, तो ठीक है। तो ये है हमारा पहला क्वेश्चन, ठीक है। ऑलरेडी मैंने क्वेश्चन लिख के रखा है। तुम्हारा स्टेटमेंट क्या बोल रहा है, ऑल ए आर बी। तो इसकी पहले हमें डायग्राम बनानी पड़ेगी हमें, देखो यहाँ की all A R B, okay guys, some B R C. तो ये लो हमने सम वाला पार्ट भी बना दिया। अब देखो, अब बोल रहे हैं only few A R B, only a few लिखा होता है या फिर ओनली फ्यू लिखा है, बोथ आर सेम, ठीक है। ओनली फ्यू सी आर डी मतलब इसमें दो पार्ट रहेंगे, सम सी आर डी और some C R not D, ठीक है। तो सम सी आर डी तो मैंने बना दिया ऐसे, ठीक है, और some C R not D मैंने ऐसे बना दिया, ठीक है। तो ये मेरी जो स्टेटमेंट है ये मेरी कवर अप होगी यहाँ पे, ठीक है। और नो डी इजी, तो ये मैंने आगे बना दिया, डी और ई के बीच में कोई भी रिलेशन नहीं है। अब हम अपने कंक्लूजन को चेक करेंगे, कौन से कंक्लूजन हमारे इस डायग्राम को देख के ट्रू है, कौन से नहीं है, ठीक है। अब देखो सम ए सी, तो ये बड़ा डायग्राम है ना, यहाँ देख लो अगर आपको ये दिख नहीं रहा होगा। सम ए सी, देखो ए का सर्कल ये जा रहा है, बी सी का सर्कल ये जा रहा है, ठीक है। दोनों दोनों इतनी दूर दूर है, मतलब ये इनडायरेक्ट रिलेशन बना रहे हैं, ठीक है। ये जो रिलेशन रहता है इसे क्या बोलते हैं, इनडायरेक्ट। तो इनडायरेक्ट रिलेशन क्या रहता है, हमेशा डाउटफुल रहता है या रॉन्ग रहता है, ठीक है। ये हमेशा याद रखना, कहीं भी सर्कल टच नहीं हो रहे होंगे ना, दूर दूर होंगी कोई चीज़ें, तो उसे क्या बोलेंगे हम, इनडायरेक्ट रिलेशन बोलेंगे। नो सी इज़ ए, अब देखो ये बोल रहा है नो सी इज़ ए, दिख रहा है आपको? देखो मेरे को सी और ई में तो कोई रिलेशन नहीं दिख रहा है, लेकिन नो सी और नो सी इज़ ए की एक्चुअल डायग्राम कैसे बननी चाहिए थी, नो सी इज़ ए ऐसी बननी चाहिए थी ना, मतलब ए और सी के बीच में क्रॉस होना चाहिए था, तो यहाँ को क्रॉस दिख रहा है, ए और सी के बीच में नहीं दिख रहा है, तो ये क्या बोल रहा है, गलत बोल रहा है, डाउटफुल बोल रहा है। अब देखो गैस, देखो चेक करो, ये सम है, ये नो है, ठीक है। ईदर और का केस याद है आपको, ऑल के साथ सम नॉट और सम के साथ नो, ठीक है। तो ये भी हमेशा देखते रहा करो। देखो ये सम है, नो है, ए सी सी ए, सम और नो वाले केस में क्या रहता है, जो सब्जेक्ट और प्रेडिकेट है आपके डायगनली भी हो सकते हैं, ठीक है। और ऑल और सम नॉट का जो केस हमने पढ़ा था वो क्या था, उसमें सिर्फ हमारे वो ए के नीचे ए रहेगा और बी के नीचे बी रहेगा, तभी वो ट्रू होगा। तो ये जो सम और नो वाला केस है हमारा, ये बन रहा है, इधर और का बन रहा है, ठीक है, नंबर वन और टू में। अब हमें नंबर थ्री वाला स्टेटमेंट कंक्लूजन चेक करना है, some D is not E. ये बोल रहा है some D is not E. अब देखो डी और ई के बीच में क्या बन रहा है आपका, देखो डी और ई के बीच में हमारा यहाँ नो का रिलेशन बन रहा है, तो जहाँ नो का रिलेशन बनता है वहाँ सम नॉट क्या करता है, हमेशा एग्जिस्ट करता है। तो ये हमारा क्या बोल रहा है, ट्रू बोल रहा है। अगला है some C is not D.
ठीक है गैस, तो तीन कंक्लूजन हमने पढ़ ली हैं। अब नंबर फोर्थ वाला क्या है हमारा, देखो नंबर फोर्थ को बोल रहा है some C is not D. अब देखो ये सी और डी में ओनली अ फ्यू वाला केस है, तो ओनली अ फ्यू वाले केस में क्या होता है, सम पार्ट भी एग्जिस्ट करता है और सम नॉट भी करता है, लेकिन सम पार्ट जो है वो फॉरवर्ड और बैकवर्ड दोनों करेगा, some C R D some D R C. लेकिन सम नॉट केस जो है वो सी से डी को जाएगा, डी से सी को नहीं जाएगा, ठीक है। तो ये क्या बोल रहा है, some C is not D, तो ये ठीक बोल रहा है, सम सी का जो कुछ पार्ट है वो डी नहीं है, तो वो ठीक बोल रहा है ना, तो ये करेक्ट करेंगे हम। आगे है सम सी इज डी, अब देखो सम पार्ट भी एग्जिस्ट कर रहा है सम सी इज डी, तो ये भी करेक्ट रहेगा, ठीक है। अब आ रहा है some D is not C. अब देखो हमें ये तो पता है कि सम सी का कुछ पार्ट डी में नहीं है, अब बोल ये बोल रहा है some D is not C, तो हम अगर ये इसकी एक्चुअल डायग्राम कैसे बननी चाहिए थी, some D is not C की जो डायग्राम बननी चाहिए थी वो ऐसे बननी चाहिए थी, ठीक है। ऐसी डायग्राम तो ऊपर है नहीं, सी से तो मुझे पता है डी की तरफ जाने को एक क्रॉस लग रहा है सी से, लेकिन डी में तो ऐसा डार्क नहीं दिया ना, तो ये गलत है। अगर आपको वैसे समझ नहीं आया ना डायरेक्ट, तो पहले इसकी डायग्राम बना लो, ठीक है। नंबर सिक्स कंक्लूजन दिए, पहले इसकी डायग्राम बना लो, फिर इसको ऊपर टैली करो कि ऐसी डायग्राम ऊपर दिख रही है। अगर ऐसी डायग्राम ऊपर दिख रही है तो उस कंक्लूजन को ट्रू कर दो, अगर ऐसी डायग्राम ऊपर नहीं दिख रही है तो उस कंक्लूजन को गलत कर देना, ठीक है। Some D is not E, some D is not E. अब देखो डी और ई में नो वाला पार्ट चल रहा है, तो सम नॉट तो एग्जिस्ट करेगा ही, तो ये करेक्ट है, ठीक है। <clears throat> आ, अब हमारा है all B C, all B is C. देखो ऑल ए इज बी हमें पता है, लेकिन ऑल बी सी ऐसा थोड़ा ना हमें पता है। अब ऑल बी सी की डायग्राम कैसे बननी चाहिए थी, सारा का सारा बी जो है सी, ऐसी डायग्राम, ऐसी डायग्राम ऊपर दिख रही है, नहीं दिख रही है, सीधे गलत कर दो। अब देखो some A is not D, ठीक है, some A is not D. अब आपको दिख रहा है, देखो ए का सर्कल यहाँ है, डी का सर्कल इतना दूर है, तो ये क्या बना रहा है, इनडायरेक्ट रिलेशन बना रहा है। इनडायरेक्ट रिलेशन क्या रहता है, हमेशा गलत रहता है। Some E is not D, ठीक है, some E is not D. अब देखो ये हमारा ट्रू बोल रहा है, क्यों ट्रू बोल रहा है, डी और ई और ई और डी के बीच में नो का है, तो जहाँ नो रहता है वो सम नॉट जो है दोनों जगह एग्जिस्ट करता है। डी से ए में भी सम नॉट करेगा, ई से डी जाने पर भी सम नॉट एग्जिस्ट करेगा। तो यहाँ देखो ई से डी जा रहा है तो ये सम नॉट एग्जिस्ट करेगा, ठीक है। तो कभी कभी ऐसा भी होता है, देखो ये आ, अब कहाँ गया, हाँ सम बी सी, आगे क्या है सम बी सी। अब देखो बी ए है सी ए है, बी और सी का सर्कल जो आपस में जुड़ रहा है, तो ये क्या बोल रहा है, करेक्ट बोल रहा है, ठीक है गाइस। तो देखो ऐसे क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। अगर आपको बेसिक पूरा रहेगा ना याद तो आप कोई भी क्वेश्चन ईजिली कर सकते हैं, लेकिन बेसिक याद रखने के लिए क्या आपको ज़रूरी है, ये चार डायग्राम, ठीक है, all A R B, सम ए आर बी, ठीक है, नो ए इज बी और some A is not B. अगर ये चार डायग्राम आपके माइंड में है ना तो आप कोई भी कंक्लूजन दे दो, पॉसिबिलिटी केस दे दिया, ओनली का केस दे दिया, ओनली अ फ्यू दे दिया, कोई जो मर्जी दे दिया, आप कोई भी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो ईजिली, ठीक है। तो हमेशा पहले फुल कॉन्सेप्ट के साथ पढ़ना चाहिए, शॉर्टकट मार के कुछ नहीं होता। आधे क्वेश्चन आपके ठीक हो सकते हैं लेकिन कभी ना कभी कुछ क्वेश्चन गलत होंगे ही होंगे। अगर फुली कॉन्सेप्ट क्लियर किया होगा ना तो वो कोई क्वेश्चन गलत नहीं होगा आपका, ठीक है। तो ये हमारा हो गया है। अब एक और क्वेश्चन लेकर आता हूँ गाइस। ये जो हमारा क्वेश्चन है ये क्या है, देखो ये रहेगा हमारा only a few pen is good, ठीक है। तो पहले हमें इसकी डायग्राम बनानी पड़ेगी। ओनली अ फ्यू की कैसी डायग्राम बनती है, देखो only a few pen is good, मतलब कुछ पेन को मुझे गुड बनाना है, बना दिया मैंने, और कुछ पेन को मुझे गुड नहीं बनाना है, ठीक है। तो ये मेरा बन गया। अगली स्टेटमेंट है मेरी only a few good is bad, मतलब मुझे कुछ गुड को क्या बनाना है, बैड बनाना है, मैंने बना दिया, और कुछ गुड को मुझे क्या करना है, बैड नहीं बनाना है, ठीक है। ठीक है, मेरा डायग्राम बन गया है। तो अब मुझे इसके आगे कंक्लूजन दिए हैं, मुझे इनको चेक करना है कि ये सही है गलत है, ठीक है। तो पहला क्या है हमारा, सम पेन इज़ गुड। देखो some pen is good, some pen is good, दोनों डायग्राम सेम ही है। देखो बड़ी वाले में देख लेते हैं, ये पेन का पार्ट है, ये थोड़ा सा ये गुड में चला गया और गुड का ही पेन में है, तो कंक्लूजन क्या है हमारा ट्रू है। सम पेन इज़ बैड, अब बोल रहा है कुछ पेन जो है वो बैड है, आपको दिख रहा है यहाँ पे some pen is bad. Some pen is bad की डायग्राम कैसे होनी चाहिए थी, देखो सम पेन इज़ बैड, ऐसी डायग्राम बननी चाहिए थी, लेकिन ऊपर तो ऐसी कोई डायग्राम है नहीं, ये दोनों सर्कल इतनी दूर दूर है, तो क्या बने बोलेंगे हम इसे, क्रॉस, डाउटफुल, गलत, कुछ भी, ठीक है, जो मर्जी बोलो। हमेशा याद रखना गाइस, देखो ये जो होता है ना डायरेक्ट रिलेशन कब बनता है, जब कोई सर्कल आपस में अटैच हो रहा हो, ठीक है, ये डायरेक्ट बनाता है। या फिर डायरेक्ट कब बनता है, जैसे ये वाला केस है ऑल ए आर बी, तो ये, ये भी डायरेक्ट है। डायरेक्ट क्यों है, क्योंकि ए और बी आपस में टच है, एक दूसरे के अंदर है, ये भी डायरेक्ट बनाता है। अब देखो पेन और बैड या फिर बैड और पेन, ये, ये इनडायरेक्ट रिलेशन क्यों बनाएँगे, क्योंकि इनके सर्कल आपस में अटैच नहीं हो रहे हैं। जब भी कभी सर्कल आपस में अटैच नहीं होगा उसे हम क्या बोलेंगे, इनडायरेक्ट, इनडायरेक्ट रिलेशन बोलेंगे, ठीक है। थर्ड है हमारा no pen is bad, no pen is bad, ये भी गलत बोल रहा है। देखो पहले तो ये देखो ये सर्कल कितनी दूर दूर है, और नो पेन इज बैड की जो एक्चुअल डायग्राम बननी चाहिए वो कैसे बननी चाहिए, ऐसी डायग्राम बननी चाहिए। तो ऐसी डायग्राम तो ऊपर नहीं है, तो ये गलत बोल रहा है। अब गाइस देखो ये सम का केस है, ये नो का केस है, तो हमेशा चेक करना कहीं भी सम नो दिख रहा होगा ना तो वहाँ पे क्या करना है आपको, इधर और चेक कर लेना है कि बन रहा है या नहीं बन रहा है। अब देखो सम सम है, pen pen bad bad, some no के केस जो रहता है ना इधर और का, देखो सम और नो वाला जो केस रहता है वो क्या रहता है कि आपका सब्जेक्ट और प्रेडिकेट जो है ना जहाँ मर्जी हो, ठीक है, सब्जेक्ट प्रेडिकेट जहाँ मर्जी हो आपका इधर और बनेगा। कब बनेगा, जब दोनों कंक्लूजन क्या करेंगे आपके रॉन्ग होंगे, ठीक है गाइस। तो देखो यहाँ देखो दोनों कंक्लूजन क्या है हमारे रॉन्ग हो रहे हैं, तो यहाँ क्या बनेगा हमारा ईदर और एग्जिस्ट कर रहा है, ठीक है।
नंबर फोर्थ है all bad is good. All bad is good बोल रहा है। देखो सम पार्ट तो मुझे पता है some bad is good, all bad is good का तो मुझे नहीं पता ना, तो ये तो गलत बोल रहा है, डाउटफुल है ये। Some good is not bad, अब बोल रहा है some good is not bad. देखो गुड और बैड में क्या रिलेशन है, ओनली ए फ्यू का, तो some good is bad, some good is not bad, तो some good is not bad ये क्या बोल रहे हैं, सही बोल रहे हैं। अब देखना कोई ऐसा ना हो कि कोई इधर और ही बना दे इसका। देखो all good is bad, all है सम है, ऑल और सम नॉट के साथ भी इधर और बनता है। देखो और इसके बट कंडीशन क्या रहती है, कंडीशन रहती है कि आपका सब्जेक्ट के नीचे सब्जेक्ट रहना चाहिए, प्रेडिकेट के नीचे प्रेडिकेट रहना चाहिए। लेकिन यहाँ पे क्या है, सब्जेक्ट के डायगोनली अपोजिट सब्जेक्ट दिया हुआ है और प्रेडिकेट के यहाँ प्रेडिकेट डायगोनली दिया हुआ है, ठीक है। तो ये कभी इधर और नहीं बनेगा। और एक और तरीका है इसका इधर और नहीं बनेगा क्योंकि नीचे वाला कंक्लूजन हमारा ट्रू हो चुका है, ठीक है। इधर और बनने के लिए दोनों कंक्लूजन क्या होने चाहिए, गलत होने चाहिए। तो नंबर सिक्स हमारा कंक्लूजन क्या रहा है, some good is not pen, some good is not pen. देखो some good is not pen की डायग्राम कैसे होनी चाहिए थी, ऐसी, some good is not pen. तो ऐसी डायग्राम तो ऊपर नहीं दिख रही है ना मैं, देखो गुड का बैड के साथ दिख रहा है हमें, ऐसा गुड का पेन के साथ थोड़ा ना दिख रहा है, पेन का गुड के साथ दिख रहा है। देखो गुड के अंदर ऐसा डार्क वाला नहीं है, अगर डार्क वाला है भी तो वो बैड के साथ कर रहा है, पेन के साथ नहीं कर रहा है, तो ये क्या हमारा गलत है, ठीक है। सम गुड इज़ बैड, अब बोल रहे हैं सम गुड इज़ बैड, तो देखो ये गुड का है और ये बैड का है, दोनों आपस में टच कर रहे हैं, तो ये सही बोल रहा है। All bad is pen, all bad is pen, देखो ये इनडायरेक्ट रिलेशन है, कितनी दूर दूर है, ये गलत बोल रहा है, ठीक है। इनडायरेक्ट इनडायरेक्ट रिलेशन को हमेशा आपने गलत करना है। अगर अगला हमारा नाइन्थ वाला जो कंक्लूजन है वो क्या है, some bad is not pen, some bad is not pen. तो दिख रहा है आपको ऐसा, देखो some bad is not pen की जो डायग्राम होनी चाहिए वो ऐसी होनी चाहिए, तो ऐसी डायग्राम तो मुझे ऊपर नहीं दिख रही है कहीं भी, तो ये क्या है, गलत है। Some bad is not good, अब गाइस देखो एक आपने ऊपर चेक किया, देखो मैंने नहीं बताया आप तो आपने भी मतलब देखना चाहिए। ऑल बैड इज पेन, ठीक है, गलत। Some bad is not pen, ये भी गलत। ऑल और सम नॉट, बैड के नीचे बैड है, पेन के नीचे पेन है, ठीक है, तो ये क्या बन रहा है आपका, ईदर और बन रहा है। ऑल और सम नॉट का जो केस रहता है, सम नॉट का केस रहता है, उसमें सब्जेक्ट के नीचे सब्जेक्ट और प्रेडिकेट के नीचे प्रेडिकेट ही रहना चाहिए, क्या है, तभी ये इधर और बनेगा, वरना नहीं बनेगा, ठीक है। हमारा टेंथ कंक्लूजन क्या है, some bad is not good, some bad is not good बोल रहा है। अब देखो मुझे पता है some good is not bad का पता है, लेकिन some bad is good, bad is not good का ये तो मुझे नहीं पता ना, तो ये गलत बोल रहा है। तो गाइस देखो हमारा ये ओनली अ फ्यू जो था हमने इसे पूरा कंप्लीट कर लिया है। पहले हमने कॉन्सेप्ट स्टडी किया, उसके बाद क्या किया हमने, उसके बाद हमने ये पढ़ लिया, इसके क्वेश्चंस कर लिए, दोनों के दस दस कंक्लूजन थे। आई होप तो आपको समझ आ गया होगा, ठीक है।